तो दोस्तो कि आप लोगे मनने मिद्स अवाल आता है कि एक बार हैंसेटाइज़र का अपने हानों पर या फिर किसीुछ सते पर यूज़ करने के बाड़ इसका असर कितने टाइम तक रेता है और दोस्तों क्या हम लोग हैं सेरिटाइजर को अपने हाथों पर यूज करने के बाद खाना खा सकते हैं या नहीं दोस्तों कुछ इस तरह के सवाल यदि आप लोग के मन में आते हैं दोस्तों इस वीडियो के साथ बने रही हैं क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को इन दोनों सवालों के जबाब मिलने वाले हैं चली दोस्तों बिना किस्तेरी के सुरू करते हैं तो दोस्तो सबस्क्राइब हम बात करते हैं कि हैंट सेनेटाइजर का एक बार अपने हाथों पर यूज़ करने के पाद इसका अथर कितने टायम तक लेता है तो दोस्तो इसका आज़िए तीन से चार मैट जी हां दोस्तो आप जब भी किसी एलकोहल पेश्ट हैंड सेनिटाइजर को अपने हाथों पर सेनिटाइज करते हैं तो इसका जो अथर होता है वो तीन से चार मिट तक बनकरार रहता है मतलब कि आपके हाथों पर मौझूद पूरे बेक्रिया एक बार यूज़ करने के बाद समाप हो जाते हैं ठीक दोस्तों लेकिन यदि आप तीन से चार मिट बाद किसी ऐसी सत्य की संपर्ग में आ जाते हैं जिसमें की बेक्रिया मौझूद हो तो आपको दोबार से अपने हाथों को सेनिटाइज करना पड़ेगा जेहां दोस्तों कियोंकि कि से इंड्र सेनिटाइजर में आल्कोहल मौजूद होता है और वह तीन से चार मिट बाद अपने आप और याता है तो नहीं करेगा इसलिए दोस्तों यदि आप इस चार्मेंट बाद किसी भी हैंड सेनिटाइजर के यूज़ करने के बाद किसी ऐसी सते के संपर दिमा जाते हैं जिसमें की वेक्रीय मौज़ूद हो तो दुबारा से आपको अपने हाथों को सेनिटाइज करना होगा ठीक दोस्तों किलियर है और यदि वो कुछ थोड़ी सी मात्रा में आपके सेव में चले जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन लेकिन यदि दोस्तों आप सेनिटाइजर का यूज़ जिन में 15 से 20 बार करते हैं तो यह थोड़ा हानिकार रखो सकता है तो इस दुरां जो है आपके स आप सकते हैं तो और वेसे में आपको पता दूँ जैसे मेरे पिछली पहले कोस्तन के आंसर में बताया था कि जो इसका अफ़र होता है वो 3-4 मिट तक रहते हैं मतलब आप हैंड सेनिटाइजर का यूज़ करने के बाद तो दोस्तों आप मतलब किसी भी हैंड सेनिटाइज वो समझ में आ गए होंगे और यादी समझ में आ गए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए and don't forget to subscribe. Thank you.